नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद पूर्णिमा पर पितृपक्ष प्रारंभ हो जाते हैं, जो आश्विन मास की अमावस्या पर समाप्त होते हैं। इस बार पितृपक्ष 10 सितंबर से शुरू होकर और 25 सितंबर तक समाप्त होंगे। पितृपक्ष को कनागत, श्राद्ध पक्ष और श्राद्ध आदि के नाम से भी जाना जाता है। ये दिन पितरों को समर्पित होते हैं। हिंदू धर्म में मान्यता है कि पितृपक्ष के दौरान यमराज सभी आत्माओं को पृथ्वी लोक पर भेजते हैं। वे सभी आत्मा अपने परिवारजनों से अपने हेतु तर्पण श्राद्ध लेने के लिए धरती पर आते हैं। ऐसे में जो व्यक्ति अपने पितरों का श्रद्धा से श्राद्ध या तर्पण नहीं करते, उसके पितरों नाराज हो जाते हैं। इसीलिए पितृपक्ष के दौरान पितरों के नियमित तर्पण और श्राद्ध जरूर करना चाहिए। पितृपक्ष में पितरों के लिए श्राद्ध करने से परिवार के सदस्यों की तरक्की का रास्ता खुल जाता है, साथ ही साथ पितृदोष का भी निवारण हो जाता है। मान्यता है कि पितृपक्ष में तर्पण, श्राद्ध और पिंडदान करने से पितृगण प्रसन्न होते हैं और अपने परिजनों को सुख और संपन्नता का आशीर्वाद देते हैं। दोस्तों, पितरों के निमित्त श्राद्ध और तर्पण कर्म पितरों की मृत्यु तिथि पर ही करना चाहिए, यानी कि जिस समय जिस व्यक्ति की मृत्यु होती है उस समय जो तिथि होती है, चाहे वो कृष्ण पक्ष हो या शुक्ल पक्ष, पितृपक्ष के दौरान उसी तिथि को उस व्यक्ति का श्राद्ध किया जाता है। जैसे कि अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु तिथि शुक्ल पक्ष या कृष्ण पक्ष की चतुर्थी है तो पितृपक्ष की चतुर्थी पर उस व्यक्ति का श्राद्ध किया जाएगा। जिन पितरों की मृत्यु तिथि पता नहीं होती, उनका श्राद्ध सर्वपितृ अमावस्या पर किया जाता है। हिंदू धर्म में मृत्यु के बाद श्राद्ध करना बेहद जरूरी माना जाता है। मान्यता है कि अगर अपने पूर्वजों का विधि पूर्वक श्राद्ध और तर्पण नहीं किया जाए तो उन्हें इस लोक से मुक्ति नहीं मिलती और वो भूत प्रेत के रूप में इस संसार में ही भटकते रहते हैं। इसीलिए पितरों की मुक्ति के लिए श्राद्ध पक्ष का बेहद महत्व होता है। माना जाता है कि जिनके पितृ उनसे नाराज होते हैं, उन्हें पितृदोष लगता है। पितृदोष को सबसे जटिल कुंडली दोषों में से एक माना जाता है। जिनके ऊपर पितृदोष लगा होता है, उन्हें किसी भी क्षेत्र में सफलता नहीं मिलती है। उन्हें जिंदगी भर दुख और निराशा से ही गुजरना पड़ता है।
पितृपक्ष पितरों को प्रसन्न करने के लिए बहुत ही खास दिन होते हैं। इन दिनों आप छोटे-छोटे से कर्म करके, छोटे उपाय करके पितरों को प्रसन्न कर सकते हैं और उनका आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। माना जाता है कि जिन पर उनके पितरों का आशीर्वाद होता है उन्हें सभी देवी देवताओं का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। आज के इस वीडियो में हम आपको पितृपक्ष में किया जाने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को आप पितृपक्ष में किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन अगर हो सके तो इस उपाय को पितृपक्ष में रोजाना अवश्य ही करें। इस उपाय को करने से पितरों प्रसन्न होते हैं, पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है और पितरों के आशीर्वाद से पितृदोष से मुक्ति मिलती है और बिगड़े काम बनने लगते हैं, जीवन में खुशहाली आती है और हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। दोस्तों, इस उपाय को सही प्रकार से करने के लिए आप हमारे इस वीडियो को एंड तक अवश्य ही देखें। और आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। आइए जानते हैं इस उपाय के बारे में। दोस्तों, ये उपाय आपको थोड़े से काले तिल से करना है। उपाय करने के लिए सबसे पहले स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण कर लें। इसके बाद आप एक साफ लोटा लें। आप इसके लिए स्टील का, तांबे का या पीतल का लोटा ले सकते हैं। लोटा लेने के बाद इसमें शुद्ध जल भरें। जल में थोड़ा सा गंगा जल डालें। अब इस जल में थोड़े से साफ किए हुए काले तिल डालें और थोड़ी सी शक्कर डालें। अगर आपके पास कुशा हो, कुशा की घास, तो थोड़ी सी कुशा की घास भी आप इसमें अवश्य ही डालें। अब आपका जल का लोटा तैयार हो गया है। अब आप इस जल के लोटे को किसी खुले स्थान पर लेकर जाएं, जैसे कि आप अपने आंगन में, बालकनी में या छत पर लेकर जा सकते हैं। अगर घर में ऐसी जगह ना हो तो घर के आसपास कोई मंदिर हो या फिर कोई साफ खाली स्थान या मैदान पड़ा हो तो आप वहां पर जाएं। खुले स्थान पर पहुंचने के बाद अब आप दक्षिण दिशा की तरफ यानी कि साउथ की तरफ मुंह करके खड़े हो जाएं। दोस्तों, आपको ऐसे खड़ा होना है कि आपका मुख साउथ की तरफ होना चाहिए, यानी कि दक्षिण की तरफ, और आपकी पीठ उत्तर दिशा की तरफ होनी चाहिए। शास्त्रों के अनुसार दक्षिण दिशा में पितृलोक है। दक्षिण दिशा के स्वामी पितृदेव हैं। पितरों का वास दक्षिण दिशा में माना जाता है। इसीलिए पितरों को प्रसन्न करने के लिए और पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए दक्षिण दिशा में पितरों को जल चढ़ाया जाता है। जल चढ़ाने के लिए आप जल के पात्र को अपने दोनों हाथों में अपने सिर तक उठाएं। अब आप इस पात्र से इस जल को पितृदेव को अर्पित करें। जल चढ़ाते समय आप पितृदेव के इस मंत्र का जाप करते रहें। मंत्र इस प्रकार है, ओम पितरो देवाय नमः, ओम पितरो देवाय नमः। आपको इस मंत्र का जाप करते हुए धीरे-धीरे पितरों को जल अर्पित करना है। पूरे लोटे का जल चढ़ाने के बाद जल के लोटे में तिल या कुछ घास रह जाए तो उसे आप हाथों से निकालकर जल के स्थान पर डाल दें।
जल चढ़ाने के बाद अब आप पितृदेव को प्रणाम करें और पितृदेव के इसी मंत्र का 108 बार जप करें। मंत्र इस प्रकार है, ओम पितरो देवाय नमः, ओम पितरो देवाय नमः। दोस्तों, इस मंत्र का जाप आप खड़े होकर या फिर बैठकर कर सकते हैं। आपने जहां जल चढ़ाया है, अगर आप इतनी देर रुककर मंत्र का जाप नहीं कर सकते तो ऐसे में आप पहले पितृदेव को प्रणाम करें और सभी कष्टों, संकटों और पितृदोष से मुक्ति की प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के पश्चात अब आप अपने घर पर किसी साफ स्थान पर बैठकर दक्षिण दिशा की तरफ मुंह करके इस मंत्र का 108 बार जाप कर सकते हैं। अगर आपके यहाँ जल चढ़ाने के लिए कोई खुला स्थान नहीं है, कोई ऐसी जगह नहीं है जहां पर आप जल चढ़ा सकें, तो आप एक पात्र में किसी खुले स्थान पर दक्षिण दिशा की तरफ मुंह करके खड़े हो जाएं और उस पात्र में आप जल चढ़ा दें। पात्र में जल चढ़ाने के बाद आप पात्र के जल को किसी साफ स्थान पर लगे हुए पेड़ के पौधे की जड़ में डाल दें। दोस्तों, जल को चढ़ाते समय इस बात का ध्यान रखें कि पितरों को जो जल अर्पित किया है उस जल पर गलती से भी पैर न रखें। जल चढ़ाते समय अगर पैरों पर छींटे आ जाएं तो उससे दोष नहीं लगता, लेकिन चढ़ाए हुए जल पर नहीं चलना चाहिए। इस उपाय को परिवार के सभी लोग कर सकते हैं। इस उपाय को महिलाएं, कन्याएं भी कर सकती हैं, लेकिन ध्यान रहे पीरियड्स के दौरान महिलाएं इस उपाय को ना करें। दोस्तों, पितरों की प्रसन्नता के लिए रोजाना आप इस उपाय को पितृपक्ष के दौरान अवश्य ही करें। इस उपाय को करने से बहुत ही जल्द पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। आपके पितरों तृप्त और प्रसन्न होंगे और आपको अपना आशीर्वाद देंगे। और जिन पर उनके पितृ प्रसन्न होते हैं उन्हें सभी देवी देवताओं का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है और पितृदोष से मुक्ति मिलती है। बिगड़े काम बनने लगते हैं, हर क्षेत्र में सफलता मिलती है और जीवन में खुशहाली आती है। उपाय आपको दिन के समय करना है, यानी कि इस उपाय को आप संध्या काल के बाद ना करें। हो सके तो इस उपाय को दोपहर 12 बजे से 1 बजे के बीच में करें, क्योंकि ये समय पितरों का समय होता है। माना जाता है इस समय पितरों देव अपने घर पर आते हैं। पितरों को प्रसन्न करने के लिए पितृपक्ष के दौरान इस बात का भी विशेष ध्यान रखें कि पितृपक्ष के दौरान किसी भी प्रकार की कोई पार्टी का आयोजन ना करें, किसी भी प्रकार की पूजा पाठ का अनुष्ठान का आयोजन ना करें। कोई भी शुभ कार्य जैसे कि विवाह, मुंडन या कोई संस्कार आदि, सगाई या फिर किसी सामान को खरीदना, वाहन खरीदना या गृह प्रवेश इत्यादि कार्य बिल्कुल भी ना करें। दोस्तों, पितृपक्ष के दौरान सिर्फ आप अपने रोजमर्रा के कार्य कर सकते हैं और सामान भी ऐसा ही खरीदें, इस्तेमाल करें जो आपके रोज की जरूरत में आता हो। नए वस्त्र भूल कर भी ना खरीदें, नहीं तो लग जाएगा पितृदोष। ऐसा करने पर आपके सभी क्रियाओं पर पानी फिर जाएगा। और अगर आपके घर में कोई पहले से ही नए वस्त्र रखे हुए हैं जिन्हें आपने नहीं पहना है, तो आप उसे भी पितृपक्ष के दौरान ना पहने। पितृपक्ष के दौरान खुशबू की चीजें, सौंदर्य प्रसाधन कम से कम इस्तेमाल करें। हो सके तो बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें।
पितृपक्ष के दौरान मांस, मदिरा और प्याज लहसुन से दूर रहें। इस दौरान नाखून ना काटें, बाल ना काटें और दाढ़ी मूछ भी ना बनाएं और भूल कर भी लड़ाई झगड़ा ना करें। दोस्तों, इसके साथ ही इस बात का विशेष ध्यान रखें कि पितृपक्ष के दौरान आपके द्वार पर कोई भी कुछ मांगने के लिए अगर आता है तो आप उसे कुछ ना कुछ अवश्य ही दें, क्योंकि माना जाता है पितृपक्ष के दौरान हमारे पितरों किसी भी रूप में आ सकते हैं। इसीलिए आप अपने घर से किसी भी व्यक्ति को खाली हाथ ना जाने दें, उसे कुछ ना कुछ अवश्य दें। पितरों को प्रसन्न करने के लिए कई ऐसी बातें हैं जिन्हें मनुष्य को ध्यान रखना चाहिए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो एक लाइक तो बनता है। अभी तक के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।